ओम शांति और रोध के लिए क्षमा। सारे विश्व की रक्षा के लिए परमपिता परमात्मा ने बहनों को चुना है। बहन ही अपने भाई से प्रतिज्ञा कराए, रक्षा सूत्र बांधे। ये प्रतिज्ञा कि भाई आप मेरे भाई हैं, हम तो आपसे बहुत दूर हैं, आप मेरी रक्षा तो कर नहीं पाएँगे। आप जिन, आपके नज़रों के सामने जितनी बहनें आती हैं, जिस भी रूप में आती हैं, छोटी हैं, बड़ी हैं, तो आप उन बहनों की रक्षा करें। अगर हर बहन अपने भाई से यह प्रतिज्ञा करा ले कि आप अपने भाइयों से कि आप सबकी रक्षा करें, तो ऐसा कोई भाई नहीं जिसके कलाई में राखी नहीं बांधी गई हो, और ना ऐसी कोई बहन है जिसने भाई को कलाई पे राखी ना बांधी हो। जब अपना भाई नहीं होता तो भाई धर्म का ढूंढा जाता है। परिवार में ढूंढते हैं कि मुझे आज भाई को राखी बांधनी है। इस भाई के अंदर कितनी तो उत्सुकता है, कितना प्यार भरा है कि मुझे भाई को राखी बांधनी है। और भाई से आज की राखी क्या हो गई है, यह प्रतिज्ञा नहीं कराई जाती कि हम भैया आपसे बहुत दूर हैं, आप मेरी रक्षा नहीं करेंगे, आपके सामने जो बहनें हैं उनकी रक्षा करनी है। यदि हर बहन ऐसी प्रतिज्ञा करा ले तो आज हमारे देश में जो मानव को मानवता से खतरा है, हर नारी को, हर बहन को खतरा है, वो सब समाप्त हो जाए। हमारा देश भय मुक्त हो जाए, हमारा देश बहुत स्वतंत्र और शुद्ध पवित्र बन जाए। और अगर यही है कि नहीं बहन भाई को राखी बांधे और भाई बहन को खर्ची दे दे, ये तो आदान प्रदान हो गया। हमने अगर अपने भाई को राखी बांधी और भाई ने मुझे राखी बंधवाई, उसकी कीमत दे दी, तो कीमत तो यहीं चुकतू हो गई, भाई क्या मेरी रक्षा करेगा? भाई तब रक्षा करता है, कहते बहन के ऊपर विपत्ति आए तो विपत्ति दो ही प्रकार की आ सकती है, या तो तन की, मन की और धन की। पर कोई विपत्ति आती है, कोई आक्रमण करता है, कोई खतरा होता है तो भाई बचाता है। लेकिन भाई यदि साथ में है और बहन से छोटा है भाई, तो वो अपनी बहन के ऊपर आपत्ति आने पे भी वो कुछ नहीं कर सकता। वो भाई बहुत अबोध है, अभी कमज़ोर है, छोटा भाई है, वो कर नहीं सकता। अच्छा बड़ा भाई है तो आजकल का तो एक सिस्टम बन गया कि बहन अलग पढ़ रही, भाई अलग पढ़ रहा है। अब जॉइंट फैमिली भी नहीं है, तो भाई बहन जब अलग अलग हैं तो जहाँ बहन रह रही वहीं तो विपत्ति आएगी।
भाई इतना दूर होके बहन की रक्षा नहीं कर सकता, किसी प्रकार का उसका सतीत्व तो नहीं बचा सकता है। तीसरी बात है कि बहन तो भाई को राखी पोस्ट से भेज देती है। भाई ने पोस्ट में राखी मिली, पहनी और बहन को भेज दिया, लो बहन ये राखी का है। और बहनें भी पहले से बोल देती हम तो राखी बंधाई ये लेंगे आपसे भाई जी, पहले से पक्का करा लेती भैया आपकी राखी बांधेंगे तो आप क्या देंगे। तो राखी की कीमत तो हमने वसूल ली, तो हमारी रक्षा क्या होगी? किसी बहन की रक्षा नहीं हो सकती है। तीसरी बात है धन की। बहन के ऊपर जब विपत्ति कोई धन की आ जाए तो भाई उसको मदद करेगा, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर भाई सक्षम हो, अपनी भी फैमिली का खर्चा उठाए और बहन के ऊपर मुसीबत आए तो उसका भी उठा लेवे। अगर बहन से भाई और ही कमज़ोर है, जो बहुत पुअर स्थिति में है फाइनेंशियली, वो तो अपने ही नहीं खर्चा कर पा रहा, तो रक्षाबंधन जो खुशी का त्यौहार है, आने से पहले उसका मन भारी हो जाता है और वो यही सोचता है कि मेरी बहन राखी लेकर के आएगी तो मैं इस राखी का रिटर्न तो दे नहीं पाऊँगा, कहाँ से लूँगा। फिर वो किसी से प्रबंध करता है कि मुझे इसको दे दो, मुझे मदद करो, उधार दो, मेरे घर में बहन आने वाली है, मुझे राखी बांधने वाली है। तो वह राखी तो भाई के लिए भारी पड़ गई, तो वो धन से भी तो भाई मदद नहीं कर सकता है। ये मदद कौन करेगा? जो मेरे नज़दीक में भाई है वो किसका भी भाई है। तो हर कोई बहन ये प्रतिज्ञा कराए कि भाई है तो कोई ऐसी बहन नहीं जो वंचित रहे भाइयों की सुरक्षा से। परमात्मा पिता ने हमको यही शिक्षा दी है कि आप सारे विश्व की आत्माओं को भाई समझो, विश्व बंधुत्व की भावना रखो, और भाई लोग भी विश्व परिवार हमारा एक वैश्विक परिवार है। तो आध्यात्मिक नाते से हम सभी आत्माएँ एक पिता की संतान हैं। परम पिता परमात्मा शिव बाबा कल्याणकारी की आत्मा परमात्मा की संतान है। साकार रूप में हम सभी आपस में भाई बहन हैं, लेकिन हैं तो परमात्मा की संतान। परमात्मा ने सृष्टि रची, पावन सृष्टि रची थी, पवित्र सृष्टि रची थी। तो ऐसी सृष्टि को अब फिर से ऐसा बनाने के लिए हमें अपनी जो वृत्ति है, स्मृति है, वृत्ति है, दृष्टि है, कृति है, उस सबको श्रेष्ठ बनाना पड़ेगा। सबसे पहले तो हमारे सोच में आए कि हम सब आत्माएँ एक पिता की संतान हैं। जब बीच में पिता होता है, एक पिता की संतान है, कभी भी बुरे ख्यालात नहीं उठ सकते हैं, कभी दृष्टि कुदृष्टि नहीं हो सकती है। तो ये सोच के रहे कि मैं आत्मा हूँ, और परमपिता परमात्मा की संतान हूँ। हर आत्माएँ परमात्मा पिता की संतान है। हमारा सोच इतना श्रेष्ठ हो, सकारात्मक हो। फिर हमारी वृत्ति, मन की भावनाएँ, हमारे मन में ये भावना हो कि हमारा परिवार है, सारा विश्व एक है, हम सभी एक की संतान हैं। तो हमारी जो मन की भावना है, शुभकामना, शुभ भावना, हर आत्मा के प्रति शुभ भावना और शुभकामना हो, कल्याण की भावना हो, हर आत्मा सुखी हो। सुखी तब होगी जब अपनी आत्मा की रक्षा करेंगे। हमारी दृष्टि इतनी श्रेष्ठ हो कि हमारी नज़रों में कोई छोटा, कोई बड़ा, कोई बुजुर्ग, कोई अमीर, कोई गरीब, न जाति भेद, न भाषा भेद, किसी प्रकार का नहीं है और हम सब एक परिवार की आत्माएँ हैं। तो हमारी दृष्टि आत्मिक दृष्टि होगी, हमारी दृष्टि एक पावन दृष्टि होगी, प्यार भरी दृष्टि होगी, निस्वार्थ का प्यार होगा, निस्वार्थ की सेवा का भाव होगा, तो हमारी दृष्टि इतनी श्रेष्ठ होगी। और इस बंधन को बांधने का मतलब है कि हमारी वाणी भी बहुत श्रेष्ठ हो। हम कभी भी कुवचन नहीं बोलेंगे, कड़वा वचन नहीं बोलेंगे, कभी किसी की निंदा गिलानी नहीं करेंगे, कभी किसके लिए ऐसे शब्द नहीं बोलेंगे जो दुख देने वाले हों। कहते हैं ना कि जबान में हड्डी तो नहीं है, लेकिन वो कईयों की हड्डियाँ तोड़ सकती है। तो हमें ऐसे शब्द नहीं बोलने। कहा गया है कि मधुर वचन है औषधि, कटु वचन है तीर। तो हमारे मुख से ना तो तीर के शब्द निकले, ना हमारे मुख से पत्थर के शब्द निकले जो किसी को हट करे या दुख दे, परेशान हो। तो अपने मुख को भी बहुत मीठा बनाना है। तो कम बोलना है, धीरे बोलना है और मीठा बोलना है। अपनी वाणी को बहुत मीठा बनाना है, बहुत शुद्ध बनाना है, पवित्र बनाना है। फिर अपने हाथों से कलाई पर राखी बांधी, जो पवित्रता का सूचक, तो कर्म कैसे करने हैं? हमारे कर्म बहुत महान हो, पवित्र हो, श्रेष्ठ हो, हर आत्मा का भला करने वाला हो। हम सब एक जॉइंट फैमिली हैं। शुभ कार्य में सहयोग देने वाला हो। जैसे गोवर्धन पर्वत में दिखाते हैं कि हर कोई ने गोवर्धन पर्वत को उंगली दी तो पर्वत उठ गया। ये सहयोग का सूचक है। हमारे हाथ सदा सहयोग के लिए आगे बढ़े, हमारे हाथ सबके सुख के लिए आगे बढ़े, सेवाधारी बने, तो हमारे हाथ भी कमल समान बन जाएँगे। फिर हमारे पैर चलन, तो हमारी चलन भी बहुत महान होगी। कहते ना कि चरण भी कमल के समान होंगे। इस धरती पर रहते हुए भी पवित्र होंगे, शुद्ध होंगे, न्यारे होंगे, कभी भी बुराइयों के दलदल में हमारे पाँव नहीं जाएँगे, कभी बुराइयों के कीचड़ में हमारे पैर नहीं पड़ेंगे। इसलिए देवताओं के चरण तो पूजे जाते हैं, संत महात्माओं के भी चरण धो के लोग पीते हैं। चरण की बहुत महिमा है, परंतु कौन से चरण? जिन चरणों से पधारने से लोगों का घर भी धन्य हो जाता है, पवित्र हो जाता है, तो हमारे कदम कभी भी गलत स्थान पर नहीं जाएँगे, इतना कंट्रोल रहेंगे। ये रक्षाबंधन का प्रतिज्ञा कहिए, पवित्रता कहिए, संकल्प कहिए, तो हर बहन भाई को राखी बांधती है, इसी संबंध से बांधे। आध्यात्मिक रहस्य बहुत गूढ़ है, वरना तो हर कोई बहन रवाजी रीति में भाई को राखी बांध रही है, लेकिन इस अर्थ सहित अगर राखी बांधे तो वो दिन दूर हमारा देश स्वर्ग ना बन जाए, बहुत जल्दी बनने वाला है। इन्हीं संकल्पों से राखी बांधे और भाई से धन लेने के बजाय, पैसा लेने के बजाय राखी बांध करके ये प्रतिज्ञा कराए कि भाई तुम अपनी बुराइयों का दान दे दो, हमें इसके बाद यही देना। अगर क्रोध है तो क्रोध का दान दे दो, क्योंकि क्रोध भी एक अग्नि है, स्वयं को भी जलाता है, सारे परिवार को भी जला देता है, तनाव का, बीमारियों का कारण बन जाता है। अगर लोभ है तो लोभ का दान कर ले ले, भाई से राखी बंधवाई, क्योंकि संसार में जितने भी भ्रष्टाचार है ये इन विकारों के कारण है। लोभ भी कम नहीं है। देखो आज जमाखोरी है, कालाबाजारी है, रिश्वतखोरी है, ब्लैक मार्केटिंग जितना भी है, ये सब कौन करा रहा है? ये लोभ करा रहा है। किसी के बाले झाले छीने जा रहे हैं, चेन छीनी जा रही, लोभ करा रहा है। तो लोभ अगर बहन दान में ले ले तो सारे भ्रष्टाचार खत्म हो जाएं। इसी तरह से मोह है, लोभ है, अहंकार है। आज देखो अहंकार मनुष्य को इतना हो गया है कि वो अहंकार में डूबा हुआ है, तो बहन उससे अहंकार ले ले। और सबसे बड़ा तो तेरा मेरा, मैं बड़ा तू छोटा। आज क्या होता है कि धर्मों में भी बहुत मतभेद हो गया, बड़े छोटे का। उसका नतीजा कि जिन हमारे मंदिर में, मस्जिद में, गुरुद्वारों में देवी देवताओं की मूर्तियाँ मिलती थी, आज वहाँ पर धर्म के नाम पर हिंसा के सामान मिलते हैं, वहाँ बमों के जखीरे मिलते हैं, क्योंकि धर्म का रूप परिवर्तित हो गया है, मजहब में आ गया है। लेकिन वास्तव में हमारा धर्म है आत्मा की धारणाएं, कि हम सर्व आत्माएं शांत स्वरूप आत्मा है, प्रेम स्वरूप आत्मा है।
तो बहन एक शब्द का जो है त्याग करा दे, कुछ नहीं कराए, एक शब्द का त्याग कराए या भाई से राखी बंधवाए ले ले, वो शब्द है कु। तो जीवन से एक शब्द निकल जाए और एक अक्षर सुशब्द आ जाए। कु बुराई का प्रतीक है और सु अच्छाई का प्रतीक है। अगर हमारी स्मृति में, वृत्ति में कु है, तुम्हारी वृत्ति कु बन जाएगी, तो कु का दान कर दे, बहन को वापस कर दे राखी बंधाई, बहन सक्षम है लेने में। अगर हमारी दृष्टि में कु है तो कुदृष्टि हो जाती है, अगर वचन में कु है तो कुवचन हो जाता है, यदि कर्म में कु है तो कुकर्म हो जाता है, और यदि हमारे चलन में कहीं कुशब्द जुड़ा है तो वो कुचलन हो जाता है। और इन सब का प्रभाव कुल मिला के पड़ता है संस्कार पे। जो बात की जाती है, सुनी जाती है, देखी जाती है, उसका रिएक्शन संस्कार बन जाता है। और हमारा जो संस्कार है वही हमारा संसार बन जाता है। अगर श्रेष्ठ संसार संस्कार है तो संसार हमारा श्रेष्ठ है, और यदि हमारा संस्कार गरीब ऐसा है, पुअर है, अच्छा नहीं है, नीच है, तो हमारा संस्कार नीचा है तो संसार भी ऐसे ही होता है। तो हमें बहुत अच्छे संस्कार बनाने हैं, तो कुछ शब्द का त्याग करना होगा रक्षाबंधन पे। लेकिन खाली नहीं जाना है, उसके स्थान पे सुशब्द लगा दीजिए। हमारी वृत्ति में सु लग जाएगा, दृष्टि में सु लग जाएगा, सुदृष्टि होगी, वचन में सु होगा तो सुवचन होगा, कर्म में सु होगा तो सुकर्म हो जाएगा, चलन में सु होगा सुचलन होगी, सुसंस्कार होगा। और संस्कारों से ही सारा संसार का निर्माण होता है। हमें अपने संस्कारों को बहुत श्रेष्ठ बनाना है। तो रक्षाबंधन का आध्यात्मिक रहस्य ही है कि सबसे पहले अपनी आत्मा की रक्षा। जब तक भाई ने अपनी आत्मा की रक्षा नहीं किया है, वो बहन की भी रक्षा नहीं कर सकता है। और भाई ही तो बहनों पे आक्रमण करते हैं हर तरह से। आत्मरक्षा क्या करना है कि हमारे अंदर कुशब्द नहीं आने पाए। जहाँ ये अटैक करता हो वहाँ राखी याद करनी है कि मैंने ये पवित्रता की राखी बांधी है, ये प्रतिज्ञा की राखी है, मुझे इस वचन को निभाना है। ये भाई और बहन का प्यार जो आज विकृत हो गया है कलयुग में आते आते, उसको मुझे फिर से वापस लाना है। जो हमारे देश में प्यार बहुत था, क्यों? क्योंकि परमपिता परमात्मा की बनाई हुई सृष्टि, उसको प्यार का सागर कहते हैं।
हर आत्मा प्रेम स्वरूप थी, शांत स्वरूप थी। जैसा कि बताया, इतना प्यार था इस सृष्टि में कि शेर और गाय एक घाट पानी पिया करते थे। परमात्मा पिता ने ऐसी दुनिया बनाई थी। तो जब हम ये कुशब्द छोड़ेंगे, निस्वार्थ प्यार करेंगे, तो निश्चित है कि हमारी सृष्टि फिर से वही प्यार भरी सृष्टि होगी, निर्भय सृष्टि होगी, पवित्र सृष्टि होगी, वही धन धान्य संपन्न सृष्टि होगी, भ्रष्टाचार से मुक्त सृष्टि होगी, श्रेष्ठाचार हो जाएगा। और ऐसी सृष्टि जहाँ फिर से नर नारायण बनेंगे, नारी श्री लक्ष्मी बन जाएगी, हर बालक मोहन बन जाएगा, हर बाला राधा बन जाएगी। तो ये राखी की प्रतिज्ञा हमको ऐसे ही करनी है और हर बहन को भी अपने भाई से प्रतिज्ञा करानी है। राखी का मोल बहुत है, केवल पैसा नहीं है, धन नहीं है। भाई को भी राखी का मोल चुकाना पड़ता है, लेकिन वो कब चुका पाएगा? जब सक्षम होगा, जब उसकी आत्मरक्षा होगी। अगर उसके ऊपर ही विकारों का आक्रमण होता रहेगा, बुराइयों का आक्रमण होता रहेगा और उससे विजयी नहीं बन पाएगा, तो वो देश की रक्षा, समाज की रक्षा, धर्म की रक्षा, मर्यादा की रक्षा और बहन की रक्षा भी नहीं कर पाएगा। आजकल तो बहन भाई का प्यार इतना बिगड़ गया, स्वार्थी हो गया है। मैंने कई जगह देखा कि बहन भाइयों के बीच में मुकदमे चल रहे हैं कचहरी के अंदर, प्रॉपर्टी को लेकर के। तो बहन और भाई का प्यार कहाँ खो गया? मुझे तो प्रदीप की एक कड़ी याद आती है कि वो प्यार कहाँ खो गया, आज के इस इंसान को क्या हो गया। लेकिन ये रक्षाबंधन अगर आध्यात्मिकता की दृष्टि से, ये जो मैंने बताया पांच वचन की दृष्टि से कि आप अपनी स्मृति में, अपनी वृत्ति में, अपनी दृष्टि में, अपनी वाणी में, अपने कर्म में, अपने चलन में, अपने संस्कार में कू नहीं आने देंगे। इससे हम सतर्क रहेंगे और अगर ये हमारे ऊपर वार करता है, उसकी जगह हम सुशब्द को पहले बिठा देंगे। तो जहाँ सुमत वहाँ संपन्न नाता और जहाँ कुमत वहाँ विपत निधाना। वहाँ तो कोई निदान है ही नहीं। तो जहाँ कुमति होती है वहाँ तो सुमत हो ही नहीं सकती है, और जहाँ सुमत होगी वहाँ संपत्ति उस नाना प्रकार की होगी। तो सुशब्द होगा तो कोई भी हमें किसी भी प्रकार का न बहन को सहयोग देने की आवश्यकता होगी, न रक्षा करने की आवश्यकता होगी, और ना बहन भाई से उम्मीद रखेगी कि भाई मेरा प्यार बना रहे या भाई तू मेरी रक्षा करना, क्योंकि सर्व के रक्षक परमपिता परमात्मा शिव हैं। देश के रक्षक, विश्व के रक्षक, सब धर्मों के आत्माओं का रक्षक, सब आत्माएं उसकी संतान है।
वो सर्व का पिता है। तो विश्व के रक्षक का भी यही कहना है कि बच्चे ये आध्यात्मिक पवित्रता की राखी बांधो। मन, वचन, कर्म से शुद्ध और पवित्र होंगे, निर्मल होंगे। ये निर्मल धागा भी जो बांधा जाता है निर्मलता के लिए, शुद्धता के लिए, पवित्रता के लिए, हृदय भी शुद्ध होगा, पवित्र होंगे। झूठ से, छल से, कपट से, धोखाधड़ी से, इन सबसे अपने आप को बचाना है। ये राखी रक्षा करती है। शिव बाबा की तरफ की जो राखी है, उनकी याद की बंधी हुई रक्षा करती है। हर तरह से हर आत्मा की रक्षा करने वाली है। हमारा देश बहुत सुंदर बन जाएगा, बहुत अच्छा बन जाएगा। जो हमारा भारत देश था वो पुनः वापस आ जाएगा, भारत स्वर्ग बन जाएगा। बस आप सबसे अनुरोध है कि आप सभी इसी तरह से रक्षाबंधन को मनाएं। केवल रिवाजी नहीं मनाएं, रस्म का नहीं मनाएं, लेकिन रीति की प्रीति को निभाएं। प्रीत करना आसान है, रीति करना आसान है, उसको निभाना है। इसलिए बहुत अच्छी कड़ी है कि मैया मेरे राखी के बंधन को निभाना। पर भाई राखी बंधवा तो लेता है, उसके बाद से सब कुछ भूल जाता है। ऐसी परिस्थितियों में फंसा हुआ है, घिरा हुआ है कि उसको सब भूल जाता है। लेकिन जब हम आध्यात्मिकता की दृष्टि से एक पवित्रता की राखी परमात्मा का देन वरदान समझ के करेंगे तो निश्चित है कि हम सारे बंधनों से मुक्त हो जाएंगे। न दुख का बंधन, न दर्द का बंधन, न कभी तन मन के कष्ट का बंधन, न पारिवारिक कष्ट का बंधन, कोई बंधन नहीं होगा। सब बंधनों से मुक्त करने वाली ये पावन राखी है। ये राखी केवल हिंदू परिवार की नहीं है। देखिए, पद्मावती ने हुमायूं को राखी भेजी थी। ये सबके लिए है, कोई जाति धर्म का भेद नहीं है। यम ने, यम को राखी जो है यमुना ने बनाई थी, उनकी बहन ने बांधी थी। ये तो हमारी राखी आध्यात्मिक है। तो अब इसको आप सांसारिक रीति से, रस्म रीति से नहीं मनाएं, लेकिन परमात्मा पिता का कहना है कि इस राखी को बहुत प्रेम से और आध्यात्मिक रीति से, आत्मिक रिश्ते से मनाएं तो सब खतरा दूर हो जाएगा। अगर आज मानव को खतरा है तो किससे? देखा जाए, गहराई से सोचा जाए तो मानव को मानव से खतरा है। आप प्रैक्टिकल अनुभव किया होगा, नहीं तो कहीं करके देखिएगा, जीवन में सुना होगा, और नहीं तो एक आप इमेजिन बनाइए कि आप कहीं अकेले सुनसान ऐसी जगह में फंस गए हैं जहाँ से आप नहीं आ पा रही हैं, रात हो रही, अंधेरा है, जंगल है, वहाँ आपको और कोई ख्यालात नहीं आएगा, एक ही ख्याल आएगा। ये कभी नहीं आएगा कि कोई शेर चीते निकल आएंगे, कभी ये ख्याल नहीं आएगा कि कहीं इस जंगल में सांप आ जाएँगे, मेरे पैरों में लिपट जाएँगे। अगर आंधी तूफान बारिश हो रही है तो कभी ये ख्याल नहीं आएगा कि डालियाँ मेरे ऊपर गिर पड़ेंगी टूट करके। ये भी ख्याल नहीं आएगा कि कहीं बिजली ना गिर जाए। अगर आपको सता रहा डर तो एक ही सता रहा है, सांप का नहीं, शेर का नहीं, बिजली गिरने का नहीं, डाली टूटने का नहीं, एक डर सता रहा, इस सुनसान जगह में कोई इंसान तो नहीं मिल जाएगा। आज किससे भय? इंसान को इंसान से खतरा किसको है? इंसान को इंसान से खतरा हो गया है, लुटने का, पिटने का, हर तरह से। तो क्यों नहीं हम इस रक्षाबंधन को आध्यात्मिक तरीके से बांधें और यह प्रतिज्ञा करें कि सब प्रथम मुझे अपनी आत्मा की रक्षा काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार से करनी है। अगर हम इसमें विजयी हो गए तो हमारी रक्षा सारे विश्व को रक्षित करेगा। ये रक्षा ऐसे साधारण नहीं है जो बांधी जाती है। ये परमपिता परमात्मा ने हम आत्माओं को बांधी थी। अगर किसी ने मर्यादा भी तोड़ी परमात्मा की तो उसको कष्ट मिला। सीता जी ने एक लकीर का बंधन तोड़ा था तो सारी रामायण तैयार हो गई। हम कभी भी अपने परिवार की, समाज की, किसी भी प्रकार की जीवन की मर्यादाओं के लकीर को नहीं पार करें। ये हमारी मर्यादा की रक्षा करने वाला है। तो इसी तरह से अगर आप लोग इस राखी को बांधेंगे, परमात्मा की तरफ से आपको कोटि-कोटि बधाई है। परमात्मा भी खुश हो करके आपके ऊपर फूलों की वर्षा करेंगे। वाह मेरी आत्माएँ, आज एक बहुत सुंदर संकल्प लिया है। और इसी आशा के साथ, इन्हीं उम्मीदों के साथ कि आप सब ऐसा रक्षाबंधन मनाएँगे। अभी जब तक मनाते आए उसको इसके साथ ऐसा मनाएँगे तो निश्चित है कि आपको मेरी भी बहुत बहुत दुआएँ हैं। और बहनें तो भाइयों को दुआ हमेशा देती हैं, बहनें कभी भाई को बद दुआ नहीं देती हैं। तो बहुत दिल की दुआएँ हैं और सबकी दुआएँ आपको फले। आप ऐसे रक्षाबंधन मनाएँ, इसको वैश्विक रूप से मनाएँ, हर बहन मेरी बहन समझ करके मनाएँ, तो देश हमारा बहुत सुंदर वो स्वर्ग, वो दैवी दुनिया बन जाएगा और जितने आसुरी संस्कार हैं वो निकल जाएँगे। ऐसी उम्मीद आप सबसे है। ओम शांति।